Hey guys, welcome back to my channel. My name is Lokesh Raut. I'm a fifth year medical student at Orenburg State Medical University, and in this video we'll talking about कोई यूनिवर्सिटी के बारे में नहीं बल्कि उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस जो अभी भी बहुत सारे बच्चों को पता नहीं है। 2024 चल रहा है, अभी भी बहुत सारे बच्चों को रूल्स एंड रेगुलेशन पता नहीं है। 2023 वाले बच्चों को भी रूल्स एंड रेगुलेशन पता नहीं है कि क्या एक्चुअली चीज़ वैलिड है, क्या इनवैलिड है। ठीक है, आपको किस किस चीज़ों को देख के, किन किन चीज़ों को देख के आपको एडमिशन लेना चाहिए, ये अभी भी बहुत सारे बच्चों को पता नहीं है। मेरे को अभी तक समझ नहीं आता कि आप किस तरह की रिसर्च करके आप अब्रॉड जा रहे हैं। कोई बच्चा किसी भी कंसल्टेंट का सुन के कुछ जा रहा है। कल मैंने इंग्लिश स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी पे वीडियो डाली, जो कि स्टार्टिंग में उस पर उतने व्यूज़ नहीं आते, लेकिन उसके बाद में मिड नाइट में एकदम उस पर अचानक व्यूज़ बढ़ गए और मेरे को इंग्लिश से काफ़ी बच्चों के मैसेज आए कि भैया आपने बोला कि English state medical NMC approve नहीं है। आपको पता होगा कि F M G, F M G L regulation 2021 में ये बोला गया था, आप अब्रॉड में से किसी भी कॉलेज में से करके आए, किसी भी कॉलेज में से करके आए, लेकिन इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा। यदि आप इन चीज़ों के करके आते हैं या ये चीज़ें आपकी कॉलेज सेटिस्फाई करती है तो आपको नेक्स्ट देने का मौका मिलेगा या आपका डिग्री वैलिड माना जाएगा। तो वो चीज़ें क्या है आज उससे बात करेंगे। ठीक है, सबसे पहले मैं फिर से रेगुलेशन क्लियर करता हूँ। सबसे पहले अब्रॉड में एडमिशन लेने के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, नीट क्वालिफाई आपने करके आना है। नीट क्वालिफाई यदि आप नहीं करके आए तो आप इंडिया में नेक्स्ट एग्ज़ाम नहीं दे पाओगे। यदि आप नीट बिना क्वालिफाई करके जाते हो तो इंडिया में आप नेक्स्ट एग्ज़ाम नहीं दे पाओगे। ये आपको क्लियर कट आपको ध्यान रखना है। भैया मैं इस साल एडमिशन लेके अगले साल क्वालिफाई करूँगा, नहीं चलेगा। यदि आप दो, अगर आपको 2024 में एडमिशन लेना है तो या तो आपने 22 में क्वालिफाई होना चाहिए, या तो 23 में, या तो 24 में, क्योंकि एक नीट का रिजल्ट 3 साल चलता है। वो ईयर, उसका अगला ईयर और उसका अगला year. FMGL regulation 2021 क्या थे मैं ये बताता हूँ। पहले आपको पता होगा कि फिलीपींस में बहुत सारे बच्चे एमबीबीएस के लिए जाते थे। वो स्टार्टिंग में 2 साल का, लगभग पौने दो, दो साल का वहाँ पे बीएस कोर्स होता था, जो कोई कोई कॉलेज, कोई पुणे में कराता था, कोई चेन्नई में कराता था। और फिर मेन एमडी के लिए जो साढ़े तीन साल का एमडी का कोर्स था उनका, उसके लिए साढ़े तीन चार साल का जो एमडी का कोर्स था उसके लिए बच्चे अब्रॉड जाते थे। ठीक है, तो गवर्नमेंट ने वो मना कर दिया। गवर्नमेंट ने स्ट्रिक्टली बोला कि हम लोग बीएस कोर्स को एमबीबीएस प्रोग्राम में नहीं मानेंगे। गवर्नमेंट ने बोला यदि आप इंडिया इक्विवेलेंट कोर्स जहां पढ़ा पढ़ाया जाता है, जहां उतना ड्यूरेशन होता है, यदि आप वहां से करके आएंगे उसके, तो ही आपका डिग्री वैलिड माना जाएगा। इंडिया इक्विवेलेंट मतलब क्या?
इंडिया में साढ़े चार साल का एमबीबीएस होता है, ठीक है, साढ़े चार साल को पढ़ाया जाता है। मतलब कितना होता है ये? Forty eight plus six, fifty four months, fifty four month का कोर्स होता है और एक साल की इंटर्नशिप, ये हो गया fifty four plus twelve, sixty six. आप किसी भी कंट्री में जा रहे हो वहां पे कम से कम आपको सिक्सटी सिक्स मंथ्स बिताने हैं। सिक्सटी सिक्स मंथ्स का टोटल कोर्स ड्यूरेशन होना चाहिए विथ वन ईयर इंटर्नशिप। ये Nmc ने क्लियर क्लियर गाइडलाइंस दी है, सभी कॉलेजेस को ये फॉलो करना जरूरी है। सिक्सटी सिक्स मंथ का total course duration with one year internship यदि आप कॉलेज फॉलो करती है तो आपकी डिग्री वैलिड बन जाएगी। रशिया में मोस्ट ऑफ द जगह, रशिया में सिक्स ईयर्स का ही कोर्स है, फाइव पॉइंट एट ईयर्स का, तो सिक्सटी सिक्स मंथ्स के भी से ज़्यादा ही है। मिनिमम सिक्सटी सिक्स मंथ्स आपका अब्रॉड में कोर्स ड्यूरेशन होना चाहिए था विथ वन इंटर्नशिप, तो रशिया में उससे ज़्यादा है, तो यहाँ तो रशिया कहीं चूकता नहीं। कजाकिस्तान किर्गिस्तान, कजाकिस्तान किर्गिस्तान में जब FMGL regulation 2021 के पहले फाइव इयर्स का कोर्स होता था, वहाँ बच्चे पाँच साल पढ़ते थे और इंडिया वापस आते थे, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान में। जैसे ही FMGL regulations 2021 आए, कजाकिस्तान किर्गिस्तान ने अपने अपने कोर्स ड्यूरेशन में एक एक साल और ऐड कर दिया। उन्होंने बोला कि अब हम फाइव प्लस वन करेंगे, हमारा फाइव ईयर्स का कोर्स था, अब हम लोग एक साल का इंटर्नशिप ऐड करेंगे। कभी इंटर्नशिप रशिया में, सॉरी कजाकिस्तान किर्गिस्तान में कभी इंटर्नशिप होता था, रशिया में ऑलरेडी वन ईयर की आपकी क्लिनिकल जो इंटर्नशिप है वो होती थी। रश कजाकिस्तान किर्गिस्तान में कभी ऐसा नहीं होता था, फाइव ईयर्स का कोर्स आता था, आपकी इंटर्नशिप कभी नहीं होती थी। FMGL regulation 2021 ये जब अठारह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को ये गाइडलाइंस आई थी, इसके बाद कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान ने अपने अपने कोर्स जो उसमें एक एक साल ऐड कर दिए वैलिड होने के लिए। अब ये जो एक साल ऐड किया है वो मान लो 2021 वाले बैच से लागू होगा, तो 2021 वाले बैच का छठा साल कब होगा, सिक्स्थ ईयर 2027 में। तो 2027 में सबसे पहली बार पता चलेगा कि सच में कजाकिस्तान किर्गिस्तान में सिक्स्थ ईयर ऐड हुआ है नहीं। उन्होंने ऐसा बोला तो है कि हम लोग ऐड करेंगे, उन्होंने अपने अपनी जो जो कजाकिस्तान की जो इंडियन एम्बेसी इन कजाकिस्तान है या किर्गिस्तान है, उसमें उन्होंने बताया कि हम लोग एक साल तो ऐड कर रहे हैं हमारा कोर्स उसमें, लेकिन ऐसा सच में हुआ है या नहीं ये तभी पता चलेगा जब 2027 आएगा, क्योंकि 2021 वाली बैच से रूल लागू हुआ तो 2021 वाली बैच छः साल पड़ेगी, मतलब सिक्स ईयर तक जाएगी, तो सिक्स ईयर उसका 2027 में होगा, मतलब 2027 में पहली बार पता चलेगा कि कजाकिस्तान किर्गिस्तान में सच में इंटर्नशिप होती है या नहीं।
उज्बेकिस्तान में कभी एमबीबीएस का चलन था ही नहीं, उज्बेकिस्तान में कभी एमबीबीएस था नहीं। जब यूक्रेन और रशिया का वॉर हुआ, यूक्रेन में जब बच्चों की पढ़ाई इफेक्ट हुई तो यूक्रेन के बच्चों को ट्रांसफर करने के लिए जगह नहीं थी, कॉलेज नहीं थी, क्योंकि उतनी सीट्स थी नहीं। उज्बेकिस्तान में ये प्रोग्राम लाया गया जिसमें आपका लोकेशन चेंज करके, ठीक है, लोकेशन आपका चेंज किया गया कि आप इस कॉलेज के नाम पे आप उज्बेकिस्तान पढ़ेंगे। तो उज्बेकिस्तान में तब पहली बार एमबीबीएस उन्होंने प्रोग्राम स्टार्ट किया जब यूक्रेन के बच्चे वहाँ पे गए या यूक्रेन के बच्चों ने वहाँ अपना एजुकेशन कंटिन्यू किया। उज्बेकिस्तान में फर्स्ट ईयर से एडमिशन लेके ऐसी कोई भी बैच ऐसी पास आउट हुई नहीं है। उज्बेकिस्तान में हार्डली दो साल से बच्चे आ रहे जो कि वॉर के बाद और ये एक साल होगा। उज्बेकिस्तान में ज़्यादा बच्चे जाना प्रेफर नहीं करते हैं, ठीक है। आप उज्बेकिस्तान मत ही जाए। उज्बेकिस्तान के बारे में एक और जो झूठ मेरे हिसाब से बोलूँगा कि अफवाह जो है वो फैली हुई है कि वो भैया वहाँ पे बिना लाइसेंस के ही, वहाँ पे बिना लाइसेंस से एग्जाम के लाइसेंस मिल जाता है। अरे भैया, अगर मैं बोलूँ कि इंडिया में बिना नीट एग्ज़ाम के ही आपको मेडिकल सीट मिल जाएगी तो बात हजम होगी क्या? वैसे कोई भी कंट्री बिना आपके एग्ज़ाम लिए आपको लाइसेंस क्यों बांटेगी? वो कंट्री को अपने देशवासियों के साथ खिलवाड़ करना है? आप किसी कंसल्टेंट ने बोल दिया, किसी यूट्यूब वीडियो में देख लिया कि यार या तो लाइसेंस एग्जाम नहीं होती, अब हम नहीं होती तो हमको डायरेक्टली लाइसेंस मिल जाएगा, लाइसेंस देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एग्जाम देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लाइसेंस मिल जाएगा तो चलो उधर उज्बेकिस्तान में। कहाँ कुछ तो अपना डोका थोड़ा सा वापरा करो आदमी ने कि क्या बोल रहा है आगे वाला, क्या सीन चल रहा है, क्यों बिना लाइसेंस एग्जाम के कोई भी कंट्री तुमको लाइसेंस देगी। ये सब अफवाह है ताकि एडमिशन हो उज्बेकिस्तान, क्योंकि उज्बेकिस्तान कोई जाता नहीं है एडमिशन के लिए, क्योंकि वहां से कोई अभी तक बच्चे पास आउट ही नहीं हुए हैं भैया। कजाकिस्तान किर्गिस्तान में जो बच्चे पास आउट हो गए इंडियन डॉक्टर्स बने हैं, लेकिन वो फाइव ईयर्स कोर्स वाले थे। अभी तक कजाकिस्तान से कोई भी सिक्स ईयर्स कोर्स वाला निकला नहीं है। वो 2021 की बैच वाला बच्चा निकलेगा, क्योंकि तभी ये रूल्स आए थे, और 2021 वाले का सिक्स ईयर 2027 में होगा। तो 27 में पहली बार पता चलेगा कि वहाँ पे छः साल का कोर्स होता है नहीं। अब कजाकिस्तान किर्गिस्तान जिसको जाना है वो अपने अपने रिस्क पे जाए। मैंने ये सब चीज़ें तुमको क्लियर कर दिया।
सबसे पहले तो ये रूल था कि मिनिमम कोर्स ड्यूरेशन आपका 66 मंथ्स होना चाहिए मिनिमम विथ वन ईयर इंटर्नशिप, ठीक है, जो कि इंडिया इक्विवेलेंट होगा। तुमको जिस कंट्री में तुम पढ़ रहे हो वहां पे तो एक साल इंटर्नशिप करनी ही है, लेकिन उसको छोड़ के इंडिया में नेक्स्ट एग्जाम तुम दोगे, क्योंकि 2028 में पहली बार नेक्स्ट होगा। तो 2021 की जो अब्रॉड वाली बैच है वो 2027 में पास होगी, तो उनको एक अटेम्प्ट मिलेगा एफएमजी का। लेकिन जो 2022 वाली बैच है वो 2028 में पास होगी, और 2020 में पास होते ही उनको दिसंबर का या अगस्त का जो भी नज़दीकी आएगा, मेरे को अभी याद नहीं है, उन्होंने उन्होंने दो महीने बताए हैं, मार्च और अक्टूबर शायद बोला था उन्होंने। तो जैसे ही 2022 वाली बैच 2028 में पास होगी तो 2028 में पहला नेक्स्ट एग्जाम वो लोग देंगे। तो 2028 से नेक्स्ट एग्जाम होगी। तो तुम लोग जो देख रहे हो, जो इस साल जा रहे हैं या 2022 में जो गया, 2023 में गया, वो नेक्स्ट ही देगा। बाकी सबको कुछ कुछ अटेम्प्ट मिल सकते हैं। भूल गया मैं, ये इंडिया इक्विवेलेंट कोर्स का मैंने बता दिया। तो यहाँ पे तो एक साल इंटर्नशिप करनी है, लेकिन एग्जाम पास करके नेक्स्ट एग्जाम देके भी इंडिया में एक साल इंटर्नशिप करनी है। तो जहाँ पढ़ रहे हो वहाँ पे भी करनी है और इंडिया में भी आके करनी है। तो इंडिया और अब्रॉड के कोर्स ड्यूरेशन में एक साल का फर्क है। मान लो तुम अगर अब्रॉड से करते हो तुमको एक साल ज़्यादा लगेगा, लेकिन ये जो नेक्स्ट एग्जाम है ये तुमको भी देना है और ये जो इंडिया में जो कर रहा है उसको भी देना है। मेरी एक एफएमजी और नेक्स्ट को लेके वीडियो है जो कि डिस्क्रिप्शन में है, वो जाके देखो, उसमें तुमको फर्क पता चलेगा कि इंडियंस को भी देना है या हमको भी देना है, या सिर्फ इंडियन ही देंगे, हम नहीं देंगे, फिर हम देंगे इंडियन नहीं देंगे। उसमें तुमको नेक्स्ट एग्जाम को लेके सारी चीजें पता चल जाएगी, ठीक है। ये सबसे पहली बात मैंने क्लियर कर दी। और यहाँ पे इंटर्नशिप के टाइम स्टाइपेंड नहीं मिलता। सेकंड रूल ये है कि आप जिस भी कंट्री से पढ़ रही है, जहां से पढ़ रहे हैं, वहां से आपका जो लैंग्वेज है वो सिक्स इयर्स इंग्लिश होना चाहिए। बायलिंगुअल कॉलेजेस में आपका एडमिशन नहीं माना जाएगा, आपको इंग्लिश मीडियम वाले ही कॉलेज में एडमिशन लेना है, आपका सिक्स इयर्स इंग्लिश प्रोग्राम होना चाहिए। थर्ड रूल ये, आप जिस भी कंट्री पढ़ रहे हैं वहां से आपको लाइसेंस लेके आना है। वो कंट्री आपको एलिजिबल या वो कंट्री आपको आप, आप उस कंट्री में लाइसेंस लेने के लिए एलिजिबल होने चाहिए या आपको लाइसेंस लेना है। ये एक थर्ड रूल है। तो पहला rule 66 month minimum course duration with one internship, second 6 years English program होना चाहिए, थर्ड आपको वहां से आप लाइसेंस के लिए एलिजिबल होने चाहिए या आपको लाइसेंस लेके आना है। फोर्थ रूल, एक बार आपने जहां एडमिशन ले लिया आप ट्रांसफर नहीं ले सकते। 18 नवंबर 2021 के बाद में जिन भी बच्चों के क्लासेस स्टार्ट होगी या जिन भी बच्चों की क्लासेस स्टार्ट हो रही है, मतलब 2022 वाले की तो हो रही है क्योंकि 18 नवंबर 2021 के बाद तो रह गया, 18 नवंबर 2021 के बाद में जो भी बच्चों के क्लासेस स्टार्ट होंगी, एडमिशन लेंगे, वो कोई भी ट्रांसफ़र के लिए वैलिड नहीं है। आप ट्रांसफ़र नहीं ले सकते। यदि आपने एक बार किसी कॉलेज में एडमिशन ले लिया तो आपको 6 साल वहीं से पढ़ना है। यदि आपको कॉलेज चेंज करना है तो आपको फिर से फर्स्ट ईयर से एडमिशन लेना होगा। मान लो किसी बच्चे ने गलती से किसी कॉलेज में एडमिशन ले लिया, अभी वो ट्रांसफर चाहता है Samara University में, क्योंकि orenburg तो लेता नहीं ट्रांसफर, तो आपको Samara में फर्स्ट ईयर से स्टार्ट करना पड़ेगा। आप ईयर कंटिन्यू नहीं कर सकते, ट्रांसफर इनवैलिड है 18 नवंबर 2021 के बाद में जिन्होंने भी एडमिशन लिए। वैसे तो क्लासेस का है, लेकिन तुमको समझाने के लिए बोल रहा हूँ कि 18 नवंबर 2021 के बाद में जो भी बच्चा रशिया आया है पहली बार एडमिशन लिया है, वो ट्रांसफ़र के लिए वैलिड नहीं है। आप ट्रांसफ़र ले नहीं सकते, आपको वही पढ़ना है, चेंज करना है तो फर्स्ट ईयर से आपको करना पड़ेगा। नीट क्वालिफाई होके आना इंपॉर्टेंट है। यदि आप नीट अनक्वालिफाइड तो भी आप आ सकते हो, लेकिन आप इंडिया में नेक्स्ट एग्जाम नहीं दे पाओगे। नीट क्वालिफाई होने का क्या क्राइटेरिया है? नीट क्वालिफाई होने का क्राइटेरिया है, लास्ट ईयर यदि आप जनरल कैटेगरी से थे तो आपको कम से कम 137 या 137 से ज़्यादा मार्क्स आपको नीट में होने चाहिए थे। यदि आप किसी रिजर्व कैटेगरी से थे तो आपको 107 लास्ट ईयर का क्वालिफाइंग क्राइटेरिया था। हर साल ये क्वालिफाइंग क्राइटेरिया चेंज होता है, समझ में आई बात? लास्ट ईयर के क्वालिफाइंग क्राइटेरिया के हिसाब से यदि आपको नीट में जनरल कैटेगरी से आप यदि हो, यदि आपको नीट में 137 या 137 से ज़्यादा मार्क्स है तो आप नीट क्वालिफाइड हो। यदि आप रिजर्व कैटेगरी से हो तो 107 या 107 से ज़्यादा। अब इस साल का क्या क्वालिफाइंग क्राइटेरिया आता है तो मेरे हिसाब से वो लगभग उतना ही होगा। जनरल के लिए 140 और ओबीसी या रिजर्व कैटेगरी के लिए 110, तो 150 एक सेफ स्कोर मान के चलो। पीसीबी एग्रीगेट यदि आप ओपन कैटेगरी से हो तो आपका 50% होना चाहिए, रिजर्व कैटेगरी से हो तो 40% आपका पीसीबी होना चाहिए। पीसीबी मतलब पीसीबी ट्वेल्थ का परसेंट नहीं, ट्वेल्थ का पीसीबी, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, ये तीनों मिला के सिर्फ तीनों मार्क्स, तीनों के मार्क्स बाय तीनों की टोटल, जो अगर 100-100 मार्क्स के तीन पेपर हैं तो आपको पीसीबी ऐड कर कितना आया डिवाइड बाय 300, वो 40% होना चाहिए यदि आप रिजर्व कैटेगरी से हैं, 50% यदि आप जनरल कैटेगरी से हैं। Philipines valid नहीं। चाइना भी यदि आप सोच रहे हो तो चाइना भी आप ना जाए, क्योंकि वहाँ पे लैंग्वेज की बहुत दिक्कत है। चाइनीज़ लैंग्वेज में पढ़ाते हो, आपको चाइनीज़ लैंग्वेज आना मस्ट है। वहाँ पे चाइनीज़ लैंग्वेज की स्पेसिफिकली सेकंड सेमेस्टर में एग्जाम होती है, यदि आप वो फेल हो गए तो आपका एक ईयर डूब जाता है।
बहुत बच्चे फिर ऊट पटांग के बारे में पूछते हैं कि जर्मनी, इटली, इतना ज़्यादा डोका लगाने की जरूरत नहीं है। ये सब कंट्री इतनी फेमस होती है, इतना अच्छा वहाँ पे होता है सब चीज़ें, तो सारे बच्चे वही जाते हैं। सारे बच्चे क्यों नहीं जर्मनी जाते, ज़्यादातर बच्चे रशिया क्यों जाते हैं, है ना? तो तुम तुम लोग को ज़्यादा दिमाग तो है नहीं कि तुम लोग के दिमाग में इटली आया होगा, तो ये सब दिमाग में से निकाल दो। आई मैट we mat ये चक्कर में पड़ो मत। लास्ट ईयर 250 बच्चों का एक ग्रुप था आई मैट वाला, जो बच्चे आई मैट देने वाले थे, सब ने एकदम टाइम पे दिक्कत हो गई। अक्टूबर नवंबर में कहीं एडमिशन नहीं मिल रहे थे, कुछ को मिले, कुछ का ईयर ईयर वेस्ट हो गया, ठीक है। तो आई थिंक ये जो रूल्स एंड रेगुलेशन है सबको मेरे हिसाब से क्लियर हो गए होंगे। ट्रांसफ़र वैलिड नहीं है, ट्रांसफ़र वैलिड नहीं है, ट्रांसफ़र वैलिड नहीं है। आज आप एडमिशन लो, 2021 18 नवंबर के बाद जिन्होंने भी एडमिशन लिया है उनमें से कोई भी ट्रांसफ़र नहीं ले सकता। जहां ले लिया वहां ले लिया, वहीं पढ़ना पड़ेगा। यदि चेंज करना है तो फर्स्ट ईयर से फिर से एडमिशन लेना होगा, नया फर्स्ट ईयर से स्टार्ट करना होगा। लैग नहीं हुआ, मैं ऐसा सोच रहा था। बाकी कंसल्टेंट की बातों पे अंधाधुंध हमेशा विश्वास मत करो। कोई आया तुमको उसने ये बताया, सब मान के चले गए। खुद की रिसर्च रखो, तुम बड़े हो गए हो, गधे घोड़े नहीं हो कि किसी की बातें सुन के चले गए। खुद की एक रिसर्च रखो, खुद की एक रिसर्च रखो, खुद इंफॉर्मेशन गैदर करो, ठीक है। और बाकी अपने अपने बजट के हिसाब से मैंने बहुत सारे कॉलेज के ऊपर वीडियो डाली है, चैनल पे जाके देखो, तुमको हेल्प मिलेगी। पंद्रह अगर आपका लगभग ट्वेंटी फिफ्टीन लाख फीस के लिए बजट है, फिफ्टीन सिक्सटीन लाख, तो मैंने यूनिवर्सिटी बताई है, उराल मेरे हिसाब से ठीक है। बाकी कैमरो में दिक्कतें क्या थी इस साल मैंने बताई है अपने वीडियो में। कबाड़ी में भी क्या दिक्कतें बताई, ओरल में भी क्या दिक्कतें बताई। बाकी अगर आप twenty eight sorry twenty two lakh यदि आपका फीस के लिए बजट है तो I will hundred percent suggest Samara, क्योंकि बशकिर उसकी टक्कर में कहीं भी नहीं। बशकिर में इस साल क्या हुआ, तीन सौ बच्चों को हॉस्टल नहीं मिला। ये सब बात ऑलरेडी मार्केट में आ चुकी है, मैंने भी इस वीडियो बनाई है, उस वीडियो के कमेंट जाके देखो बशकिर के। और अगर यदि आप थर्टी लाख का बजट लेके चल रहे हो फीस के लिए, फीस और हॉस्टल के लिए, तो फिर ओरेनबर्ग, नॉर्दर्न, कजान ये सब बहुत बेस्ट है। लेकिन कजान में हॉस्टल की दिक्कत है, हॉस्टल मिलता नहीं है, बच्चे प्राइवेट हॉस्टल में रहते हैं या तो अपार्टमेंट रहते हैं। ये भी बात किसी से छुपी नहीं है। मेरे व्हाट्सएप पे ऐसे ढेर लोग हैं जिसके जो मेरे से बात करते हैं, उन्होंने मेरे को बोला है कि भैया हॉस्टल मिला नहीं है, हम लोग अपार्टमेंट करके रह रहे हैं। तो ये भी बात किसी से छुपी नहीं है। Let's all speak the truth now. और मार्केट में जो सच है वो बाहर आ चुका है, अननेसरी आप किसी को गुमराह करके अभी नहीं रख सकते। तो ये थी वीडियो, और अगली वीडियो मेरी किस टॉपिक पे आएगी? आएगी कि रशिया में डिग्री इनवैलिड है या नहीं, इस पे मेरी अगली वीडियो आएगी। तो जिन जिन लोगों ने देखी है वीडियो ये वाली, उनको अगर अच्छी लगी तो लाइक कर देना इस वीडियो को। जैसी वीडियो ओपन कर तो लाइक कर दिया करो, चैनल पे ना तो सब्सक्राइब करो, और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। चलते हैं, धन्यवाद। मेरा WhatsApp Number डिस्क्रिप्शन में है, Instagram लिंक डिस्क्रिप्शन में। किसी को मैसेज करना है, कुछ पर्सनली पूछना है, या किसी को कॉलेज पूछना है, किसी को किसी कॉलेज का ऑफिशियल कॉन्टैक्ट का नंबर चाहिए, एडमिशन रिलेटेड किसी को हेल्प चाहिए, तो भी मैं इस साल कर रहा हूँ, क्योंकि इस साल बहुत फ्रॉड हुआ है। मैं पर्सनली इसमें अभी ध्यान दे रहा हूँ, क्योंकि जब तक मेरे पास समय है मैं तब तक करूँगा। जब से मैं जब तक मेरे से नहीं बनेगा मैं तब तक तो बच्चों को दिमाग आ ही जाएगा। लेकिन मैं पर्सनली इसमें घुस रहा हूँ, मैंने कभी सोचा नहीं था, बट जितना फ्रॉड हुआ है मेरे को पर्सनली ही आपके एडमिशन भी आपको हेल्प करना पड़ेगा। और बहुत बच्चों ने अभी तक मेरे से कंसल्ट करना शुरू कर दिया है, कुछ कुछ बच्चों ने अपना एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन कर भी दिया है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका।